इस खबर पर हम लौटेंगे, लेकिन आपको सीधे चलते हैं, मुख्यमंत्री manohar lal प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं।
को संबोधन करेंगे, फिर आपसे सवाल जवाब।
मित्रों, सबसे पहले तो क्षमा चाहता हूं कि मेरा स्वभाव तो नहीं है इतना देरी से आने का, लेकिन कोई एक कार्यक्रम पंचकूला में था, वो स्वाभाविक कई बार अपने हाथ में भी नहीं होता है, तो इसलिए 15 मिनट 20 मिनट लेट आया हूँ। आज का विषय, मुझे एक बात जो आपसे कहनी है, करनी है, जिस पर चर्चा भी बाद में कर सकते हैं, कि कुछ कंफ्यूजन टाइप कई बार कुछ चीज़ों को लेकर के जब फैलता है तो उसमें हमें लगता है कि हमें अपनी बात को आपके सामने कह देना चाहिए ताकि लोगों को भी ठीक से चला जाए। आज का विषय मेरा है कि किसानों में एक भ्रम फैलाया जा रहा है कि हम शायद किसानों के बारे में सोचते नहीं हैं, लेकिन मेरा इसमें कहना इतना ही है कि जितना हम किसानों के बारे में सोचते रहे हैं, आज सोच रहे हैं और आगे सोचेंगे, शायद अभी तक किसी ने किसानों के बारे में इतना सोचा हो। चाहे केंद्र सरकार नरेंद्र मोदी जी की सरकार है और चाहे उनका अनुसरण करते हुए हम भी जो विभिन्न प्रकार की योजनाएं बनाते हैं, विभिन्न प्रकार के व्यवस्थाएं खड़ी करते हैं, विभिन्न प्रकार की सहायता उनको देते हैं, तो वो कहीं भी पिछली सरकारों के मुकाबले में कई गुना ज़्यादा है। अगर मैं उसमें आपको कुछ चीज़ों को उल्लेख करना चाहूँ तो वो यही कि किसान की जो स्थिति थी अपने देश में 8-10 साल पहले दयनीय स्थिति जैसी बनी हुई थी, उसको बाहर करने के लिए प्रधानमंत्री जी ने भरसक जतन किए हैं, जिसके अंदर किसान की आय कैसे बढ़े, उसका खर्चा कैसे कम हो, उसको अपनी फसल का एक प्रकार से कैसे ज़्यादा दाम मिले, इसके लिए लगातार प्रयत्न करते हैं। और जहाँ तक मार्केटिंग का विषय है, मार्केटिंग में भी हम लोग किसान के लिए तरह तरह की योजनाएं बनाते आए हैं। उन योजनाओं में बहुत सी योजनाएं मैं उसका उल्लेख करूंगा, लेकिन आज सबसे पहले शुरुआत करने के लिए एक मुझे बटन दबा करके जो एक मैसेज आपके माध्यम से सबको देना है, वो यह है कि हमने अभी 1000 रुपया प्रति क्विंटल जो सूरजमुखी का डिक्लेयर किया है, इंटरिम भावांतर भरपाई, मैं शब्द प्रयोग कर रहा हूँ इंटरिम भावांतर भरपाई, तो उसके नाते से जो पैसा हमने आज उनको इस समय बटन दबा करके भेजना है, वो चूँकि आपको भी पता है कि यहाँ से जब बटन दबाया तो उसमें बैंक के रोल होते हैं उसमें, और बैंक्स जो हैं वैसे तो एक दिन के बाद करते हैं, लेकिन परसों क्योंकि कल क्योंकि संडे है, इसलिए अभी जो बटन दबा रहे हैं वो पैसा मंडे को उनके खाते में पहुंचेगा। तो टोटल अभी हाँ दिखाइए,
डाल देना।
कुल 29,13,12,008,500। वैसे तो एक दिन के बाद करते हैं, लेकिन परसों क्योंकि कल क्योंकि संडे है, इसलिए अभी जो बटन दबा रहे हैं वो पैसा मंडे को उनके खाते में पहुंचेगा। तो टोटल अभी हाँ दिखाइए, उन्होंने अभी मंडी में बेचा है या नहीं भेजा है, एडवांस में उनको जाएगा और वो मंडी में बेच सकते हैं, किसी प्राइवेट एजेंसी को भी बेच सकते हैं, वो सरकारी PSU HAFED को भी बेच सकते हैं। लेकिन अभी एक इंटरिम रिलीफ उनको 1000 रुपया ये दिया जा रहा है। इसका मैं और बटन दबा करके इसका लॉन्च किया है, शुभारंभ किया है। ओपन। तो मैं जो विषय चला रहा था वो ये कि हमने किसानों के लिए उनकी आय कैसे बढ़े और कैसे उनके खर्चे कम हो, इसके लगातार प्रयत्न किए हैं। और कुछ प्रावधान केंद्र सरकार की ओर से आए भी थे। वो एक चैप्टर ऐसा है जो आपको पता है, हमको पता है कि कैसे मार्केटिंग में लोगों को सुविधाजनक तरीके से अपने फसल को बेचने के लिए जो कुछ बंधन बने हुए हैं उनको हटा करके और मौका मिले सबको, ज़्यादा से ज़्यादा लोग खरीदार आए, ज़्यादा से ज़्यादा मंडियों में नई मंडियां भी खुलें, उनके रेट्स कंपटीशन में आ करके और उसकी डिमांड बढ़े, कुछ प्राइवेट प्लेयर्स उसमें आए। लेकिन वो दुर्भाग्य से 3 कानून वाला जो विषय था उसमें कई चीज़ें थी और किसान हित में थी, लेकिन नहीं हो पाई। ठीक है, वो प्रधानमंत्री जी ने स्वयं कहा कि हम शायद उनको समझाने में कामयाब नहीं हुए। लेकिन अब जैसे जैसे कठिनाइयाँ आती हैं बीच बीच में, तो उनके ही कई लोग बोलते हैं कि कई चीज़ें उसमें जो अच्छी थी वो मिस हो गई। दोबारा से फिर कभी कोई विषय आएगा तो वो केंद्र सरकार अथवा किसानों के संगठन जो एक कमेटी बनी है उसमें विचार करके सोचते हुए वो करेंगे। लेकिन उसके बाद जैसा पहला विषय कि केंद्र सरकार ने जिस प्रकार से हर वर्ष MSP को बढ़ाया है और पिछले 8-9 वर्षों में, केंद्र सरकार को 9 वर्ष हो गए चलते हुए, तो इन 9 वर्षों में कितना बड़ा परिवर्तन आया है उसके मैं आपको कुछ उदाहरण बताता हूँ। धान जो है 1360 और 1402 उसकी वैरायटीज हैं। आज उसका रेट 2200 रुपया के लगभग ये है, 800 रुपये के 803 रुपये की वृद्धि उसमें हुई है। ऐसी ज्वार जो है वो 1530 और 50 के दो वैरायटी हैं, उसमें भी लगभग 3200 रुपया, 1650 रुपया उसके अंदर बढ़ा करके, और ये अब जो 23-24 की जो अनाउंसमेंट हुई है, जो घोषणा हुई है। बाजरा जो 1250 रुपया था, एकदम डबल, वो 2500 रुपया होने जा रहा है इस वर्ष का जो बाजरा है। रागी है 1550 से ये 3846, इसमें तो 150% वृद्धि हुई है। अरहर 4350 से 7000 रुपया, मूंग 4600 से 8500 रुपया, सूरजमुखी 3750 से 6760 रुपया, तिल 4600 से 8600 रुपया। ऐसे ही कपास भी लगभग 2900 रुपये की वृद्धि इसमें भी हुई है। जो दो वैरायटी हैं 3750 और 4050। मेरा कहना है कि हर एक चीज़ में इस प्रकार की वृद्धि पहले कभी नहीं हुई जितनी वृद्धि अब की जा रही है। इसमें एक बात स्पष्ट करना जरूरी है कि दो फसलें तो ऐसी हैं जो केंद्र सरकार FCI के माध्यम से खरीदी जाती हैं, वो है धान और गेहूं। कपास जो है वो CCI खरीदती है और बाकी चीज़ें हैफेड के द्वारा हम स्टेट में खरीदते हैं, नेफेड के द्वारा केंद्र सरकार खरीदती है। आवश्यकता अनुसार जितनी आवश्यकता होती है वो खरीदी जाती है। और जब भी कोई चीज़ खरीदने में हमको कठिनाई आती है, और वो कठिनाई का एक विषय मैं सबको आपके माध्यम से सभी को ध्यान करना चाहता हूँ कि कई बार स्टेट को खरीदे, स्टेट ही खरीदती है, सेंटर नहीं खरीदता है, तो उसमें कठिनाई है आसपास की स्टेट्स में रेट बहुत कम होता है, हम उसको रेट बढ़ा करके लेते हैं, तो जो आसपास की स्टेट्स का प्रोडक्ट है किसानों का, वो स्मगलिंग होकर के यहाँ आना शुरू होता है। हमने ये कठिनाई बाजरे में जब शुरू में ध्यान में आया तो पहले वर्ष में हमको बाजरा जब सारा खरीदा और MSP पर खरीदा, तो किसानों के माध्यम से जो उनके रिश्तेदार होते हैं या व्यापारियों के माध्यम से, आड़तियों के माध्यम से कोई ना कोई रास्ता निकाल करके और haryana की मंडियों में वो सामान आके बिकने लगा। अब वहाँ तो 1200 रुपये का रेट, हम उसको 1900 या 2000 में खरीद रहे हैं, तो हमको लगभग उसका उस साल में 1000 करोड़ रुपया नुकसान हुआ जिन एजेंसीज ने खरीदा। हमने उसमें से फिर रास्ता ही निकाला कि हमारे पास एक मेरी फसल मेरा ब्यौरा में रजिस्टर्ड जो डाटा है किसानों का कि उन्होंने ये भरा है, और भरने के बाद फिर उनको अगर हम पूरा खरीदेंगे तो वो कई प्रकार के विवाद आएंगे, सारी एजेंसियाँ आएंगी, लेकिन रिकॉर्ड के हिसाब से उनको पर एकड़ पैसा जितना लॉस होता है वो लॉस हम देते हैं। बाजरा पहले साल 600 या 650 था, 650 पहले साल था, उससे पहले साल पूरा खरीदा, लेकिन अगले साल 650, उसके बाद 400 रुपये रेट थोड़ा ठीक हो गया, 400 रुपये भी हुआ, बल्कि 450, बल्कि लास्ट में तो जो 450 दे करके जो बाजार में बिका वो MSP से भी ज़्यादा हो गया।
650, 450।
बहुत लोग तो थोड़ा सा रोक के चलते हैं, फिर काफ़ी रेट आगे भी बढ़ता है। प्रारंभ में रेट कम होता है मंडियों में, बाद में कंपटीशन आ गया या जब अवेलेबिलिटी कम होती है, सरकार की एजेंसियां भी उसमें जाती हैं तो रेट बढ़ते हैं। तो इसलिए कई बार MSPs देने के बाद भी और ज़्यादा लाभ भी किसान को हुआ है। अब हम तो केवल इसका गैप है, भावांतर का मतलब ये कि भाव का जो अंतर है, और वो कोई एक फिक्स नहीं हो सकता, उसमें कई बार तो अनुमान से ही निर्णय करना पड़ता है। ये सारा 2 वर्ष किया है। इस बार यही स्थिति आई है सूरजमुखी में। सूरजमुखी का जब हमने 1000 रुपया सोचा था, घोषणा थोड़ी लेट की, लेकिन जब सोचा था उस समय मार्केट में रेट 46-48 रुपया चल रहा था। अचानक जो इम्पोर्ट ड्यूटी ख़त्म की पाम ऑयल के ऊपर, तो रेट एकदम डाउन आ गए। सरसों के भी रेट डाउन आए, सूरजमुखी के भी डाउन आए। तो वो 1000 तो हमने घोषणा किया और वो भी हमने उसमें लिखा था कि इंटरिम एक प्रकार से सब्सिडी है, सब्सिडी नहीं भावांतर भरपाई है। हम इसका विचार करके रेट को देखेंगे और रेट फ्लक्चुएट होते रहते हैं, उस रेट के हिसाब से इसको आगे जो बढ़ाना होगा बढ़ाएंगे। रेट ज़्यादा कम आया तो हैफेड की तरफ से एक प्रस्ताव आया कि हम इसको खरीद सकते हैं, क्योंकि हैफेड कमर्शियल परचेज करती है। तो हमने कहा ठीक है, आप खरीद सकते हैं, तो मैक्सिमम रेट जितना आप मार्केट में कम्पीट करने के लिए खरीद सकते हैं आप खरीदिए। उन्होंने सोचा कि 4800 रुपये हमारा कंपटीशन आ जाएगा, 4800 खरीदेंगे, 4800 और 1000 5800 बनता है। लेकिन मेरा मानना ऐसा है, हमारे सबका जो टीम के रूप में बैठे, कि ये रेट 4800 से ऊपर जाएगा। कल ही शाहबाद में 4850 बिका। जो ढेरियाँ 4800 रुपये खरीद रहे थे हैफेड के लोग, वो उनको नहीं मिली, बल्कि बाहर व्यापारी ने 4850 खरीदी। अब वो 4850 खरीदेंगे, स्वाभाविक है हैफेड जो खरीदना होगा तो 4900 में जाएगा। तो इस कंपटीशन में हमको लगता है कि रेट 5500 तक भी जाएगा। अगर ये 5500 जाता है, 1000 रुपया मानो उनको हम, तो 65 हो जाता है, 64 की बजाय 65 ही हो जाता है। तो इसलिए हम चाहते हैं कि ये रेट 6400 के आसपास उनको मिले किसानों को। लेकिन आज निर्णय एकदम करने से बाजार रेट में कई बार कठिनाई आती है। हम इसके ऊपर नज़र रखे हुए हैं और बहुत जल्दी जैसे ये रेट्स तय हो जाएंगे तो उस समय हम रिवाइज भी कर सकते हैं क्या भावांतर भरपाई। अब रेट तो मार्केट ने अपने आप करना, उसमें हमारा रोल ज़्यादा नहीं है। हाँ, हैफेड उसको खरीदने में अपने जितनी क्वांटिटी उनको चाहिए वो खरीदने में आगे बढ़ेगी। हैफेड से जब हमारी बात हुई तो उन्होंने कहा कि हम लास्ट डे तक भी मार्केट में रहेंगे। किसी का भी किसी को शक ये हो कि शायद हम बीच में छोड़ के जाएंगे, हम खरीदने के लिए अपनी क्वांटिटी में 4800 तो आज खरीद रहे हैं, अगर कम मिलेगा हमें तो हम अपने रेट को यानी अपनी क्वांटिटी को पूरा करने के लिए इस रेट को जहाँ तक भी हमको मिलेगा वहाँ तक हम लेकर के जाएंगे। स्वाभाविक है जब मार्केट में रेट बढ़ता तो हैफेड को भी उसमें उसके अंदर एक कंपटीशन में इजीनेस हो जाती है, क्योंकि मार्केट उन्होंने बेचना है, उनका अपना सामान जो है, चाहे वो तेल निकालेंगे उसका, चाहे उसमें घी बना के बेचेंगे, वो मार्केट में बिकता, मार्केट के रेट के हिसाब से बिकता। तो इस नाते से मैं इतना ही उसमें अश्योर कर सकता हूँ कि हम इसमें जो MSP है वहाँ तक रेट ले जाने के लिए हमारा पूरा प्रयत्न है, लेकिन आज इस समय में कोई बात कहना वो हमारे लिए दोनों तरफ से हमको लगता है कि उचित नहीं है। हाँ, इसके ऊपर कुछ राजनीति करने वाले लोग राजनीति करते हैं, कुछ दबाव डालने के लिए भी संगठन लगे रहते हैं कि जो करना आज ही करो, जो करना आज ही करो। हम उनको समझाते हैं और कभी कभी तुमको समझ में आती है। जैसे हमारे जो संगठन जिन्होंने इसका मांग की थी तो पहले दिन तो यही बात आई थी कि ठीक है आप हैफेड को उतार दीजिए, 1000 रुपये आपने दे दिया, आप हैफेड को उतार दीजिए, रेट अपना बढ़ जाएगा, बाकी ठीक हो जाएगा। हमने बात मान ली, लेकिन जब मान ली तो फिर कह दिए नहीं नहीं पहले पूरा घोषणा करो। तो घोषणा करने का जब भावांतर भरपाई दी जाती है तो घोषणा हम नहीं कर सकते, इस नाते से उस काम को किया। अब एक सज्जन तो हमारे अब वो राजनीति कहूँगा, अपने इस्तीफे का भी बयान कर गए। मैं सोच रहा था कि भी वो कोई इस्तीफा उनका, क्योंकि as chairman of sugar cane जो बोर्ड है उस नाते से इस्तीफा मेरे पास आना चाहिए या सरकार में किसी को मिलना चाहिए, वो हम ढूंढ ही रहे हैं, कहीं इस्तीफा हमें मिला नहीं है, कहाँ है।
नहीं, अगर आ गया तो स्वीकार हो जाएगा।
देखिए आएगा तो उसके बाद फिर उनसे बात करेंगे ना।
अब तक इस्तीफा आया नहीं सर?
ना किसी के पास, हमारे पास सरकार में किसी के पास मंत्री किसी
नहीं, ये उड़ती उड़ती हवा पे आपने बात नहीं की भी है थोड़ा।
नहीं, वो तो देखिए सामने वाला क्या सोच के ये कह रहा है, ये उसकी अपनी बात है। इस्तीफा आएगा तो बात करेंगे, हमारे पास कोई इस्तीफा आया नहीं है।
नहीं, पर आप ढूंढ क्यों रही है?
कहाँ गया जी इस्तीफा?
फिर आप इस्तीफा ढूंढ क्यों रहे हैं?
अब यही मैं आपको बता रहा हूं कि आप पूछोगे कहाँ गया इस्तीफा,
नहीं, वो तो उप मुख्यमंत्री को उन्होंने करे घोषणा, उप मुख्यमंत्री को देके गए,
आप टोल टैक्स में चेक कराओ जी,
मेरे पास कोई इस्तीफा नहीं आया।
किसी टोल पर रुक गया,
आपको नहीं, डिप्टी को देके गए।
वो तो शायद इस्तीफे को गठबंधन के तौर पे देखना चाह रहे हो, तो इस्तीफे को तो बात।
किसी टोल पर रुक गया, मैंने कहा वो रास्ते में टोल टैक्स पर रुक गया किसी ट्रैक
तो संजय ने नहीं भेजा सर आपको? तो संजय ने।
जहां भी
अच्छा, अभी आप कुछ और कहना है ना अभी तो,
नहीं, अभी तो मैं कहने वाला हूँ, बहुत
क्योंकि
बहुत है
बहुत कुछ है, मैं बहुत कहने वाला हूँ।
फिर हम बीच में कहीं शुरू हो गए थे ना बीच में।
नहीं, मैंने तो विषय भी आपको केवल भावांतर भरपाई का वो रखा है, और जो मुझे समाचार मिल रहा है कि आज यानी सूरजमुखी जो हम तो आज भी 48 10 58 तो सुनिश्चित हो ही गया ना, गैप तो यही रह गया कि और कैसे बढ़ाएं उसको। पंजाब में इस समय भी जो रेट चल रहा है सूरजमुखी का 4000 और 4200 चल रहा है। अभी हमको दूसरा भी इसमें खतरा लगता है कि ये 4000 4200 4800 तो इसलिए वो ले आएंगे कि जरूर उनके कुछ साथी जो हैं वहां से खरीद खरीद के और 4800 में यहाँ बेचने की कोशिश करेंगे। हालांकि हैफेड ने भी वो कंडीशन तो लगाई है कि जिसका रजिस्ट्रेशन होगा उसी का खरीदेंगे, लेकिन जी सेल परचेज में सरकार का रोल नहीं होता, वहाँ आड़ती भी, व्यापारी भी, उनके साथी भी, पंजाब के कई चीज़ें चलती हैं।
दूसरे स्टेट पर।
तो वो विषय हैफेड का है, हमारा इतना नहीं है। हैफेड ने कम्पीट करना है बाजार में, हमने जिनका रजिस्टर्ड है उन्हीं को देना है। कुछ लोगों ने, हमने 3 दिन के लिए उनके कहने पर रजिस्ट्रेशन खोला था, ये विषय भी आपको बता रहा हूँ ताकि लोग ये बोलेंगे। तो 3 दिन में ही जो पहले 40, अभी तो हमने कितना एकड़ दिया हमने 36,000, तो लगभग 2-3 हज़ार एकड़ और भी इसमें निकलेगा जो पहले का हुआ हुआ किन्हीं कारणों से, टेक्निकल कारणों से रुका होगा। लेकिन 40,000 एकड़ का रजिस्ट्रेशन हमारा पहले हुआ था। हमने सोचा कि भाई चलो जो लोग रह गए होंगे, 2% रह भी गए हों, तो 2 दिन के लिए 3 दिन के लिए खोलते हैं और खोलने के बाद उनको मौका मिल जाएगा, किसी गलती के कारण से रह गया होगा, बाद में उसका मिलान करेंगे। लेकिन उन्हीं 3 दिनों में कितना 16,000
हाँ, 17,000 कुछ एकड़।
17,000 एकड़ और एडिशनल लोगों ने रजिस्टर कर दिया और उसमें से ऐसे खेतों का भी रजिस्टर कर दिया जहां पहले गेहूं बोया हुआ था। गेहूं 15 अप्रैल से पहले कटता नहीं है और 15 मार्च यानी सूरजमुखी 15 मार्च से पहले बुआई होती है। अब उस एक महीने में 2 फसलें तो नहीं थी वहां, तो आखिर उसको चेक करने के बाद हमने 9,000 तो तुरंत काट लिया है, 6,000 के भी वेरिफिकेशन चल रही है। तो उस वेरिफिकेशन में एक्चुअल में अगर वो खेत 15 मार्च से पहले खाली था, क्योंकि आज तो कट चुका, सूरजमुखी भी कट चुकी है, तब तो मानेंगे सूरजमुखी हो सकती है। लेकिन अगर 15 मार्च को वहां गेहूं है तो सूरजमुखी उन्होंने गलत डाली है। तो कुल मिलाकर के ये सारे झंझटबाजियां चलती रहती हैं। इसमें किसानों को समझाते भी हैं। किसान हमारे अपने लोग हैं, किसानों का अहित कोई भी ना कोई प्रदेश कर सकता ना केंद्र कर सकता। किसानों के प्रति हमारी सबकी सद्भावना भी है। मैं स्वयं भी किसान हूँ, लेकिन किसानों को एक बात जरूर कहना चाहेंगे, ऐसे किसी के चंगुल में ना फंसे जो उनको बरगलाए, लालच दे करके उनको कहना कि उल्टा सीधा रास्ता कुछ भी दबाव कि हम हाईवे रोक देंगे। अब ये हाईवे रोकना कोई लोकतंत्र के प्रोटेस्ट का हिस्सा नहीं है। अल्टीमेटली कोई व्यक्ति कोर्ट में गया, कोर्ट ने ऑर्डर ले लिया। पिछली बार भी यही हुआ था कि कोर्ट से ऑर्डर लेकर के और खोलना पड़ा था उनको। इस बार भी कोर्ट का ऑर्डर लेकर के शाम को पुलिस ने खुलवाया। ये लोकतंत्र में किसी की भी हम फ्रीडम को अवरुद्ध नहीं कर सकते हैं। जनता का आना जाना है, आप शांतिपूर्वक तरीके से कहीं को प्रदर्शन करें तो हम कभी कुछ कहते नहीं है। तो मेरा कहना है कि किसानों के लिए हमने कितना किया। प्रधानमंत्री जी ने यानी सीधी एक ऐसी घोषणा कर दी कि हर साल मैं किसान को 6,000 रुपया दूंगा, 4 महीने बाद 2,000, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि। अब कोई मांग तो नहीं थी इसकी, लेकिन नहीं, किसान को थोड़ा बुआई के समय उसके खेत के लिए, छोटे किसान खासकर उसको 6,000 रुपया काम आएगा, अपनी फसल को उगाएगा। लोन देते हैं वो अलग, फसली लोन जाता है फसल बुआई के लिए, और उसमें भी 7% का जो इंटरेस्ट होता है, 3% केंद्र सरकार देती है, 4% स्टेट गवर्नमेंट देती है, फ्री करती है। 7% इंटरेस्ट, 0% इंटरेस्ट पर वो लोन मिलता है। हर तरह की सुविधा किसान को ऐसी दी जाती है। खराबा होने के बाद पहले तो केवल सरकारें देती थी, सरकार के रेट 3,000, 4,000, 6,000 रुपया उस समय यही होता था पर एकड़। हमने आने के बाद उसको 15,000 रुपया किया। और साथ में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में भी बहुत बड़ा एक प्रोग्राम जो है वो देश में चला कि आप थोड़ा सा प्रीमियम बना दीजिए उस कंपनी को यानी उसका परसेंटेज के हिसाब से शायद कितने परसेंट हम कितना देते हैं, 80%, 10 या 20% किसान को देना होता है, 80% केंद्र सरकार और haryana सरकार देती है। प्रीमियम का भी बहुत कम नॉमिनल प्रीमियम 500 रुपया एकड़ समथिंग है। तो ये पैसा किसान दे दे तो इंश्योरेंस हो जाता है, और इंश्योरेंस में रेट भी उसके ज़्यादा है, उसकी कवरेज जो है लॉस की वो उसमें ज़्यादा है। तो इस नाते से वो भी बहुत बड़ा किसानों को राहत मिलती है। मुआवजा हमने जो खराबे का है, यानी आप ये मान के चलें कि पिछली सरकार ने 10 साल में 1158 करोड़ रुपया मुआवजा दिया था और हम इन 8.5 साल में 9,790 करोड़ रुपया, यानी 8 टाइम्स।
9000।
उन्होंने 10 साल में 1158 दिया, हमने 9 साल में 9,760 दिया। हमने तो आते ही पहले साल 2015 में हमारा 1200 करोड़ हो गया था, उनका 10 साल का हमारा पहला मुआवजा, क्योंकि उस समय 2-2 रुपए 4-4 रुपए के चेक जाते थे। हमने तो वो भी तय किया कि अगर एक एकड़ में मान लो अगर 50 भी हिस्सेदार हैं तो उन सबको न्यूनतम 500 रुपया जरूर मिलेगा। ये 2 रुपये 4 रुपए के चेक नहीं मिलेंगे, चाहे 25,000 जाए 50,000 जाए कोई दिक्कत नहीं, थोड़ी होते हैं वो, लेकिन न्यूनतम 5,500 का चेक ये हर एक को जरूर मिलेगा। या तो दो नहीं दो तो इतना तो दो, अगले को पता तो लगे मिला। 500 रुपया न्यूनतम है, और ये भी हमने आकर के इसको शुरू किया। फिर जैसा हम देखते हैं फसल अवशेष, इस कार्यक्रम को मैंने शुरू किया, 1000 रुपया एकड़ उसकी फसल का वो अवशेष केवल उठा करके कहीं भी बांध ले, गांठ बांधे, उसका उपयोग करे, किसी को बेच दे, हम उसके इकट्ठा करने का भी 1000 रुपया एकड़ देते हैं। उसके डिस्पोज, जलाए नहीं, जलाएगा तो फिर नहीं, लेकिन उसको उपयोग करेगा तो 1000 रुपया एकड़ उसकी सब्सिडी वो हम देंगे। हमने जो किसानों के लेन देन का स्टाम्प ड्यूटी 2000 रुपये से ये 100 रुपया किया। मुख्यमंत्री किसान खेती मजदूर जीवन सुरक्षा बीमा योजना में जैसे कि डेथ हो जाती है, 5 लाख रुपया था उसको हमने 10 लाख रुपया किया कि भी ये भी उनको लाभ मिले। इसी प्रकार जो धान और कपास की जो मार्केट फीस 2% होती थी उसको हमने 0.5% किया। हालांकि इसका किसान को इतना लाभ नहीं जितना व्यापारी को लाभ होता है, जो खरीदार होता है, क्योंकि खरीदार को देना होता है। फिर भी किसान को इनडायरेक्टली उसका एक लाभ तो होता है ना कि हाँ खरीदार जो है आसानी से खरीदता है, उसको 1.5% कम होता है तो इसका रेट बढ़ाएगा। तो रेट तो अल्टीमेटली मार्केट रेट का जो कहीं भी कोई खर्चा कम होता तो अल्टीमेटली जो सेलर होता है उसका रेट बढ़ता है, तो उसका भी किसान को लाभ होता है। ऐसे ही हमने बहुत सी ऐसी योजनाएं, सोलर पंप का मामला है, फिर भावांतर भरपाई मैंने आपको बता ही दिया है।
MSP भी जहां कहीं हमको इसमें खतरा नहीं होता कि पड़ोस के प्रदेशों से कुछ स्मगलिंग होती है, उसकी MSP पर हम खरीद करते भी हैं, ऐसा नहीं कि नहीं। जैसे हमने पिछले दिनों के अंदर जो 15-16 फसलें जो की हैं, उसमें मूंगफली भी हमने की, मूंग हमने किया है, बाजरा तो अब 2 साल से नहीं कर रहे हैं, तिल हम कर रहे हैं, कपास भी CCI के माध्यम से जा रही है, वो सारी जाती है। सूरजमुखी का पहली बार हमने ये भावांतर किया, वरना ये भी पहले, और कभी सूरजमुखी बिकती नहीं, खरीदा सरकार नहीं खरीदती थी, पिछले 5 साल से खरीदी जा रही है। ध्यान में है कि एक साल आवाज़ उठी थी, मैं स्वयं शाहबाद मंडी में गया था और मंडी में जाकर देखा कि सूरजमुखी जो है वो बरसात भी आई थी उस दिन, तो बिखरी पड़ी है और वहाँ खरीदार कोई नहीं है। हमने कहा उस साल 25% खरीदी थी, अगले साल 50% खरीदी, तीसरे साल 100% खरीदी। लेकिन इस बार जब झगड़ा हुआ कि इसका जो पंजाब से स्मगलिंग बहुत हो सकता है, तो हम किसान को उतना ही पैसा देने के लिए तैयार है, लेकिन खरीद की बजाय हम उसका भावांतर भराई का ये हमारी योजना हमने बनाई है
इसका मुख्य कारण तो स्मगलिंग है कि हमने उसको MSP पे नहीं खरीदा
मोटे रूप से, क्योंकि हमें लॉस ज़्यादा होता है। वो बाजरे के संबंध में हम जैसे राजस्थान से स्मगलिंग हुई, उसका एक हमको जो अनुभव है वो ये है, और आज भी हम तो जो हमारे पास रजिस्टर्ड है उसको देंगे ही। ऐसे ही हमने पानी किसान को पूरा मिले, तेल तक हमने पानी पहुंचाया, पानी के जो जो प्रबंध किए हैं, कल भी मेरी बातचीत में आप लोगों ने सुना होगा, मैंने सारा विषय पानी का रखा।
हाँ जी, भावुक भी हो गए थे आप।
तो चलो खैर।